Hare Krishna. आज के कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हमारे वक्ता हैं श्रीमान मदन सुंदर प्रभु जी। मदन सुंदर प्रभु जी ने ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी यूएसए से इलेक्ट्रिकल और कंप्यूटर इंजीनियरिंग में मास्टर्स डिग्री की है। उन्होंने जूनिपर नेटवर्क्स यूएसए में रिसर्च इंजीनियर के रूप में कार्य किया है, जिसके लिए सन 2011 में उनके शोध प्रयासों के लिए उन्हें प्रतिष्ठित कर्मचारी उत्कृष्टता पुरस्कार यानी एम्प्लॉय एक्सेलेंसी अवार्ड से सम्मानित किया गया। भगवद गीता के संदेश और iskcon के संस्थापक आचार्य भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद के जीवन से प्रेरित होकर वे भारत लौटे तथा सन 2012 में पूर्ण रूप से वैदिक कला एवं विज्ञान के छात्र के रूप में iskcon से जुड़ गए। प्रभु जी iskcon पुणे में corporate education and empowerment forum के निदेशक के रूप में सेवारत हैं, जो कॉरपोरेट्स, शिक्षकों और छात्रों के लिए नियमित रूप से सांस्कृतिक और शैक्षिक कार्यक्रम आयोजित करते हैं। Prabhu ji TTL, Persistent Accenture, Sterling Health Care, Lumax Industries व Symbiosis Institute of Health Sciences आदि अन्य कई संगठनों में सत्र आयोजित कर चुके हैं, जिसमें उनका लक्ष्य कार्यस्थल में सचेतन मानसिकता के साथ आत्म जागरूकता और सकारात्मक जीवन को बढ़ावा देना है। वैदिक शास्त्रों के संदेश को पढ़ना और साझा करने में प्रभु जी को विशेष आनंद तथा संतोष प्राप्त होता है। वह इसी कारण प्रभु जी ने भगवद गीता, महाभारत, रामायण और श्रीमद् भागवतम पर आधारित कुछ पाठ्यक्रम भी तैयार किए हैं, जिनसे कई लोग प्रेरित होकर अपना जीवन सफल कर रहे हैं। तो आइए श्रवण करते हैं श्रीमान मदन सुंदर प्रभु जी के श्रीमुख से। धन्यवाद। Hare Krishna.
ॐ अज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
Hare Krishna. तो आप सभी का स्वागत है इस भगवद गीता सार कार्यक्रम में। और आज ये अठारहवां दिन है, आखिरी एपिसोड है, जिसमें हम अब भगवद गीता का अठारहवें अध्याय का वर्णन करेंगे, जिसका शीर्षक है त्याग या renunciation की सिद्धि। एक प्रकार से ये अठारहवां अध्याय भगवद गीता का सारांश है, एक प्रकार से कंक्लूजन। जैसे हमने पिछले एपिसोड में बताया था, सत्रहवें अध्याय तक आचार्य बताते हैं भगवद गीता समाप्त हो चुकी है। जैसे दूसरे चैप्टर में भगवद गीता के, जिसका शीर्षक सांख्य योग था, भगवान ने एक प्रकार से प्रिल्यूड दिया था, मतलब पूरे भगवद गीता का इंट्रोडक्शन दिया था। इसी प्रकार इस अध्याय में कंक्लूजन मिलेगा पूरे भगवद गीता का। तो आइए चर्चा करते हैं। ये भगवद गीता का सबसे बड़ा चैप्टर है। तो श्लोक संख्या एक से लेकर अठारह श्लोक संख्या तक भगवान श्री कृष्ण यहाँ पर अर्जुन के पूछने पर कर्म योग क्या है उसका वर्णन एक बार दोबारा करते हैं। अर्जुन के मन में फिर एक बार प्रश्न उठता है, त्याग बड़ा या संन्यास बड़ा? तो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को समझाने का प्रयत्न करते हैं, हे अर्जुन, कर्म बुरे नहीं हैं, कर्म से मिलने वाले फल के प्रति आसक्ति रखना उसके अंदर परेशानी है। त्याग और संन्यास क्या होता है? संन्यास वो होता है या संन्यास धर्म वो होता है जहां व्यक्ति फल की इच्छा और कर्म दोनों को त्याग सकता है। त्याग क्या होता है? जब व्यक्ति कर्म करता है पर कर्म से मिलने वाले फल को त्याग देता है, उसको त्याग कहा जाता है। तो भगवान श्री कृष्ण इन श्लोकों की संख्या में अर्जुन को बताने का प्रयत्न करते हैं, अर्जुन, फल को त्यागना फिर भी आसान है, पर कर्म को त्यागना बहुत बहुत मुश्किल है। क्यों? क्योंकि हर व्यक्ति गुणों के प्रभाव के कारण किसी न किसी कर्म के प्रति आसक्त रहता है। ये कहना कि मैं कोई कर्म नहीं करूंगा, बल्कि अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो अपने शरीर को कैसे मेंटेन करेंगे। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण एक बार फिर अर्जुन को समझाते हैं, अर्जुन, सबसे सरल और जिसमें चांसेस नहीं है पतन होने की, वह त्याग का मार्ग, वो सफलता का मार्ग है। और जो संन्यास का मार्ग है सही में बहुत सर्वश्रेष्ठ है, पर उसके लिए ज़्यादातर जनता क्वालिफाई नहीं कर सकती। तो आप कर्म करिए, स्वधर्म का पालन करिए, आप काम्य कर्म जो आपकी इच्छा है उन कर्मों के द्वारा पूर्ण करिए और उन कर्मों के द्वारा पाए हुए फल को भगवान की सेवा में लगाइए। जैसे कि उदाहरण के रूप में श्रील प्रभुपाद के एक डिसाइपल हैं जिनका नाम है अम्बरीश प्रभु।
जो हेनरी फोर्ड फैमिली से हैं। उनके हेनरी फोर्ड उनके ग्रैंडफादर थे और इनका नाम अल्फ्रेड फोर्ड। ये जब श्रील प्रभुपाद से मिलते हैं, प्रभुपाद की शिक्षाओं से बड़े इम्प्रेस होते हैं और भगवद गीता में दिए हुए ज्ञान का पालन कर ये वैष्णव बन जाते हैं और अभी तक इस प्रकार इतने सालों से भगवान की सेवा में लगे हुए हैं। उस समय 1975 की बात है जब श्रील प्रभुपाद ने अमरीश प्रभु को एक असाइनमेंट दिया था, एक सेवा दी थी कि मेरी इच्छा है, मेरी नहीं हमारे आचार्य वर्ग की इच्छा है कि मायापुर धाम में गौर निताय श्री श्री राधा माधव के लिए एक बहुत भव्य मंदिर बनना चाहिए। आज उस इच्छा को पूर्ण करने के लिए अमरीश प्रभु एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, जिसमें जो उसकी राशि है 50% से अधिक राशि खुद अमरीश प्रभु ने अपने, अपने पास से दी है और ये करोड़ों करोड़ों का प्रोजेक्ट है। कहने का तात्पर्य क्या है? संन्यासी बड़ी बड़ा या त्यागी बड़ा? अमरीश प्रभु एक गृहस्थ हैं, जीवन का पालन करते हुए और अपने कर्मों से पाए हुए फल को, जो भी उन्होंने कर्म करें उस फल को भगवान की सेवा में लगा देना। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, अर्जुन ये सरलता का मार्ग है। तो अर्जुन के मन में प्रश्न उठता है, प्रभु व्यक्ति कैसे कर्मों के फलों को त्याग सकता है, वो कैसे आसक्ति को छोड़ सकता है? तो भगवान श्री कृष्ण श्लोक संख्या 14 या 14 में बताते हैं, अर्जुन मैंने तुम्हें पहले बताया था पांचवें अध्याय में तीन कर्ता होते हैं, अभी तुम्हें और विस्तार से बताता हूँ। तुम इकलौते कर्ता नहीं हो। और भगवान श्री कृष्ण 14 श्लोक में बताते हैं, किसी भी कर्म को पूर्ण करने के लिए पाँच फैक्टर्स होते हैं। पहला फैक्टर अधिष्ठानाम, मतलब ये शरीर। दूसरा कर्ता, मतलब जीव। तीसरा करणम, करणम मीन्स ये इंद्रियाँ। चौथा चेष्टा, चेष्टा मतलब एंडेवर। और पांचवा दैवम, मतलब भगवान परमात्मा या डेस्टिनी। जब तक ये पाँचों साथ में नहीं आती, आपका कोई भी कर्म सफल नहीं होता। सोचिए, आपने चेष्टा करी है, आपने अपने शरीर और इंद्रियों के बल से खूब प्रयत्न करा है, पर जब तक भगवान का सैंक्शन ना हो तो आपको प्रमोशन नहीं मिलता, आया ना। इस प्रकार जब तक ये पाँचों चीज साथ में नहीं आती, कोई भी कर्म पूर्ण नहीं होता। सारांश क्या है, भगवान बताना चाहते हैं, अर्जुन आप कैसे क्रेडिट ले सकते हो? आप पाँच में से एक हैं, तो आपका फल पर भी वन बाय फिफ्थ हक बना, पूर्ण हक नहीं बना। तो भगवान ये नहीं कह रहे कि फोर बाय फिफ्थ आपका फल जो है भगवान को दो, कम से कम वन बाय फाइव तो दो, कुछ तो भगवान की सेवा में लगाना शुरू करिए। इस प्रकार यहाँ पे भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को यह समझाते हैं। तो सारांश क्या है इस कर्म योग का जो भगवान बता रहे हैं? तो भगवान श्री कृष्ण इस कर्म योग सब्जेक्ट को सारांश में बताते हुए कहते हैं, अर्जुन व्यक्ति के लिए सबसे सफल मार्ग है इंद्रियों को सही रूप से जो शास्त्रों में दिए हुए कर्म हैं उसमें लगाकर भगवान की प्रसन्नता के लिए कर्म करना चाहिए और वही कर्म वो योग में बदल जाते हैं और व्यक्ति इस प्रकार जीवन में सफलता प्राप्त कर सकता है। अर्जुन इस बारे में सोचते हैं और फिर भगवान श्री कृष्ण आगे चर्चा करते हैं, बताते हैं, अर्जुन जो भी व्यक्ति इस दुनिया में करता है सब गुणों के प्रभाव से करता है, इसलिए अगर आपको गुणों के प्रभाव से ऊपर उठना है तो कर्म योग का पालन करना ही पड़ेगा। और अब आगे श्लोक संख्या 19 से लेकर श्लोक संख्या 40 तक भगवान बताते हैं, अर्जुन आपकी सोच, आपका ज्ञान, आपकी खुशी, आपकी समझ सब मोड्स या सत्व रजो तमो गुणों के अनुसार इन्फ्लुएंस है। इस प्रकार भगवान यहाँ छह सब्जेक्ट मैटर पर वर्णन करते हैं, जिसको सारांश में हम देखेंगे। सबसे पहले व्यक्ति का ज्ञान, जो व्यक्ति सत्व गुण में होता है उसका ज्ञान कैसे होता है? वो जानता है शरीर और आत्मा अलग है। जो रजोगुण में होता है उसका ज्ञान कैसा होता है? वो समझता है शरीर और आत्मा एक समान है। और जो तमोगुण में होता है वो व्यक्ति आत्मा को पहचानता ही नहीं, सिर्फ शरीर को पहचानता है। ये तमोगुणी ज्ञान है। उसके बाद भगवान श्री कृष्ण चर्चा करते हैं किस प्रकार के कर्म, किस प्रकार का एक्शन करा जाता है जो व्यक्ति सत्व, रजो और तमोगुण में होता है। भगवान बताते हैं जो व्यक्ति सत्व गुण में होता है, ये श्लोक संख्या 23 से लेकर 25 में इसका उल्लेख किया गया है। जो व्यक्ति सत्व गुण में होता है, जो भी वो कर्म करता है as a matter of duty. जो रजोगुण में होता है, जो भी काम करेगा उससे पहले पूछेगा मेरे लिए क्या, या इंद्र तृप्ति को भोगने के लिए। और जो तमोगुणी व्यक्ति होता है, जो भी कार्य करता है अपना विनाश और समाज के विनाश के लिए करता है। फिर भगवान आगे श्लोक संख्या 26 से लेकर 28 तक बताते हैं, जो परफॉर्मर, जो कर्ता होता है, वो सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण का कर्ता कैसे होता है, वर्कर कैसे होता है। जो सत्वगुण में व्यक्ति होता है वो सदैव खुश और एनर्जेटिक, उत्साही रहता है। जो रजोगुण में रहता है व्यक्ति बड़ा ही फ्रस्ट्रेटेड रहता है। जब सफलता मिलती है तो कूदने लगता है, जब निराशा मिलती है तो रोने लगता है फूट फूट कर। इस प्रकार से वो अनेक प्रकार के मूड स्विंग्स में होता रहता है। और जो तमोगुणी व्यक्ति है वो बड़ा ही आलसी होता है। कुछ भी कहो कल, कल कहो परसों, परसों कहो तरसों, इस प्रकार वो कर्म को टालता रहता है। फिर भगवान आगे चर्चा करते हैं व्यक्ति की समझ कैसे सत्व रजो तमो गुण से प्रभावित होती है। श्लोक संख्या 30 से लेकर 32 तक भगवान बताते हैं जो व्यक्ति सत्व गुण में होता है उसकी समझ धर्म के अनुसार होती है, शास्त्रों में जो ज्ञान दिया गया है उसके अनुसार उसकी समझ होती है। जो रजोगुण व्यक्ति है उसकी समझ अपनी इंद्रियों की इच्छा को पूर्ति के लिए जो जो उसको सही लगे उस प्रकार अपना जीवन व्यतीत करता है। और जो तमोगुण में व्यक्ति होता है उसकी समझ होती ही नहीं, वो अंधकार का जीवन जीता है। जो सही है उसको गलत मानता है, जो गलत है उसको सही मानकर जीवन व्यतीत करता है। उसके बाद भगवान बताते हैं डिटर्मिनेशन कैसा होता है। श्लोक संख्या 33 से लेकर 35 तक भगवान बताते हैं जो सत्वगुण में व्यक्ति होता है, जो उसने निर्णय ले लिया वो करके रहता है। जो रजोगुणी व्यक्ति होता है उसका डिटर्मिनेशन जब तक रहता है जब तक उसको फल मिलता है। जैसे ही निराशा आती है वो वहां से उस काम को छोड़कर भाग जाता है। जो तमोगुणी व्यक्ति होता है उसका डिटर्मिनेशन होता ही नहीं, वो बातें बड़ी बड़ी करता है पर पालन कभी नहीं कर पाता। और अंत में हैप्पीनेस कैसी होती है, ये तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट मैटर है। सत्वगुणी व्यक्ति को खुशी कैसे मिलती है या किस में मिलती है, 37, 38 और 39 श्लोक में इसका वर्णन किया गया है। तो 37 श्लोक में बताया गया है जो सत्व गुण में खुशी प्राप्त होती है वो शुरुआत में पॉइजन जैसी लगती है, विष जैसी, पर अंत में वो नेक्टर जैसी लगती है। मतलब क्या है, जब कोई व्यक्ति आध्यात्मिक जीवन का पालन करना शुरू करता है, 16 माला का नाम जप, ब्रह्म मुहूर्त में उठना, पिक्चर्स नहीं देखना, इस प्रकार का जब जीवन जीने के लिए बोला जाता है तो उसको बड़ा ही कष्ट लगता है। और कुछ समय बाद वही कष्ट एक नेक्टर में बदल जाता है। इसलिए जब नया व्यक्ति भक्तों से मिलता है तो हमेशा उसके मन में यह प्रश्न उठता है, आप इतने खुश कैसे रहते हो? यह है सत्व गुण का खुशी। फिर रजोगुण में खुशी कैसी मिलती है? इमीडिएट हैप्पीनेस। जो मुझे आज खुशी देगी मैं उसी को अपनाऊंगा, कल क्या होगा उसका कुछ मतलब नहीं। जैसे कि फास्ट फूड्स, व्यक्ति फास्ट फूड के प्रति बड़े आकर्षित रहते हैं, बड़ा अच्छा स्वाद मिलता है, अगले दिन कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन होगा, उसकी, उसका किसको ध्यान रखना है वो कल का कल देखेंगे। इस प्रकार तो जो रजोगुण में खुशी होती है वो शुरुआत में नेक्टर होता है, अंत में पॉइजन होता है, जैसे कि हमारा वेस्टर्न कल्चर आज की तारीख में। फिर 39 श्लोक में तमोगुण में खुशी कैसी होती है? शुरुआत में भी दुख, अंत में भी दुख, बीच में भी दुख, सदैव दुख। जैसे जो व्यक्ति धूम्रपान, नशा, जुआ, अवैध संबंध करता है या दूसरों को दुख पहुंचाता है, चोरी चकारी करता है, उसको उसमें बड़ा खुशी मिलती है, बट उसके लिए सिर्फ दुख का कारण होता है। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण इस सब चीजों के बारे में वर्णन करते हैं। तो अर्जुन पूछते हैं, प्रभु एक साधारण आदमी करे तो क्या करे, कैसे अपना जीवन व्यतीत करे? तो अब भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को 41वें श्लोक से लेकर 55 श्लोक तक वर्णाश्रम धर्म के बारे में बताते हैं। भगवान बताते हैं अपने गुण और कर्म के अनुसार व्यक्ति अपने लिए ऑक्यूपेशन चुनता है।
कोई ब्राह्मणा कहलाता है तो कोई क्षत्रिय, कोई वैश्य, कोई शूद्रा। ये जो वर्ण है किसी के जन्म के अनुसार निर्धारित नहीं होते, ना ही ये जो वर्णाश्रम धर्म है किसी के श्रद्धा के ऊपर निर्धारित है, बल्कि ये वर्णाश्रम धर्म व्यक्ति को मौका देता है उसके गुण और कर्म और उसकी इच्छाओं के अनुसार उसको कर्म में लगाने के लिए। जब व्यक्ति अपने कर्मों को करते हुए संतुष्ट होता है तो फिर वो भक्ति के बारे में सोच सकता है या योग के बारे में सोच सकता है। तो इस सब्जेक्ट मैटर में भगवान ही बताते हैं, अर्जुन, व्यक्ति को काम त्यागने की जरूरत नहीं है, कर्म त्यागने की जरूरत नहीं है, ना ही किसी को किसी दूसरे के कर्म को अपनाने की जरूरत है। आपके जो गुण हैं, आपका जो स्वभाव है, उसके अनुसार आप कर्म करिए और कर्म को शुद्ध करने के लिए, कर्म को योग में बदलने के लिए कर्म योग का पालन करिए, जिसको भगवान भगवद गीता में पहले कई बार बता चुके हैं। अतः भगवान कहते हैं अपने कर्मों को पूजा में बदलिए कर्मयोग के माध्यम से। तो अर्जुन के मन में प्रश्न उठता है, प्रभु इसका फल क्या मिलेगा? तो फल का वर्णन करने से पहले, क्योंकि अभी हम सारांश में इन कुछ श्लोकों का वर्णन कर रहे हैं, तो इन श्लोकों में भगवान ब्राह्मणा कौन होता है उसके गुण का वर्णन करते हैं, वैसे क्षत्रिय वैश्य शूद्र के गुण क्या होते हैं उसका उल्लेख करते हैं। तो अब आगे अर्जुन के मन में प्रश्न उठता है, प्रभु जो व्यक्ति इस प्रकार अपने गुणों के अनुसार कर्म करता रहता है और फिर कर्मों के फल को आपकी सेवा में लगाकर अपना जीवन व्यतीत करता है, उसको फल क्या मिलता है, उसको रिजल्ट क्या मिलता है? तो भगवान कहते हैं चौवन श्लोक में, ब्रह्मभूत प्रसन्न आत्मा ना शोचति न कांक्षति समः सर्वे भूतेषु मद्भक्तिं लभते परम। हे अर्जुन, ऐसे व्यक्ति की चेतना, मन, इंद्रियां पूर्ण रूप से शुद्ध हो जाती हैं और वो ब्रह्मभूता प्रसन्नात्मा, उसको एक आध्यात्मिक सुख और आनंद प्राप्त होता है, ऐसा आनंद प्राप्त होता है, ना सोचती ना कांक्षति। अब उसके जीवन में किसी भी प्रकार की भौतिक इच्छा या जो संकट या जो चिंता है वो नहीं रह जाती। अभी उसको आध्यात्मिक सुख की प्राप्ति हो चुकी है, क्योंकि अब उसको भगवान की कृपा प्राप्त हो चुकी है। समा सर्वेषु भूतेषु, इस समय इस व्यक्ति की चेतना ऐसी होती है कि वो सभी जीव को एक समान नजरिए से देखता है। और तब भगवान कहते हैं, अर्जुन, ऐसी अवस्था में मदभक्तिम लभते परम, ऐसी अवस्था में जाकर व्यक्ति पूर्ण रूप से शुद्ध तरीके से मेरी भक्ति में लगता है। तो अर्जुन के मन में प्रश्न उठता है, प्रभु ऐसी अवस्था को प्राप्त करने के बाद क्या होता है? तो भगवान फिर पचपन श्लोक में बताते हैं, अर्जुन जब आप ऐसी अवस्था में पहुंच जाते हो तब आप मुझे पहचान पाते हो कि मैं कौन हूं। कृष्ण कहते हैं, भक्त्या माम अभिजानाति यावन यश्चास्मि तत्त्वतः ततो माम तत्वतो ज्ञात्वा विशते तद अनंतरम। हे अर्जुन, ऐसी अवस्था में जाकर व्यक्ति और वो भक्त मेरे स्वरूप, मेरे ज्ञान, मेरे ऐश्वर्य के बारे में पूर्ण रूप से जान जाता है। तो मतलब क्या है? ये श्लोक हमें सिखाता है कि भगवान के बारे में ज्ञान अगर हमें प्राप्त करना है तो भगवान की कृपा और भगवान के द्वारा दिए हुए नियमों का पालन करके ही प्राप्त हो सकता है। ना कि कोई व्यक्ति पीएचडी करी हो या किसी बहुत बड़े स्कूल या कॉलेज से ग्रेजुएट हो, तो ये स्कॉलरशिप का सब्जेक्ट नहीं है, ये भगवान की कृपा का सब्जेक्ट है। और भगवान की कृपा कब मिलती है? जब व्यक्ति भक्ति के नियमों का पालन करता है। भक्त्या माम अभिजानति, केवल भक्त मुझे पूर्ण रूप से जान सकता है। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण यहाँ पे कहते हैं। और अब आगे भगवान श्री कृष्ण श्लोक संख्या छप्पन से लेकर छियासठ तक भगवान श्री कृष्ण अपने शुद्ध भक्तों के बारे में बताते हैं। कृष्ण कहते हैं श्लोक संख्या छप्पन में, हे अर्जुन, जो मेरे भक्त होते हैं वो सदैव मेरे संरक्षण में होते हैं, उनका सारा कर्म मेरी प्रसन्नता के लिए होता है। इस प्रकार मेरे भक्त मेरी सुरक्षा में रहते हुए अपना जीवन व्यतीत करते हैं। तो फिर अर्जुन के मन में प्रश्न आता है, श्लोक संख्या सत्तावन अट्ठावन के समय अर्जुन सोचते हैं, प्रभु अगर कोई व्यक्ति अगर आपकी भक्ति ना करे, आप में उनका ध्यान ना लगे, तो फिर क्या होगा उसका? तो भगवान फिर अट्ठावन श्लोक में कहते हैं, बहुत महत्वपूर्ण श्लोक है, ध्यान दीजिए। कृष्ण कहते हैं, मच्चित्ता सर्वदुर्गानि मत प्रसादातरिष्यसि। अगर कोई व्यक्ति अपने चित्त को मेरी सेवा में लगाता है तो उसके जीवन में आने वाली सभी विपदाओं से मैं उसको छुटकारा दिलवा देता हूं। बट अथा चेत्वम अहंकारन, अगर अहंकार के कारण, घमंड के कारण, द्वेष के कारण कोई व्यक्ति मेरी शरण नहीं लेता, ना श्रोष्यसि विनंश्यति, उसका विनाश हो जाता है। क्योंकि जो भगवान की भौतिक शक्ति है उसका सामना जीव नहीं कर सकता। इस प्रकार उसका सर्वनाश हो जाता है। अतः इस श्लोक का तात्पर्य यह है कि हर व्यक्ति को एक संकल्प लेना है, एक चॉइस लेनी है, जो वो कर्म कर रहा है भगवान की प्रसन्नता के लिए करे या अपने इंद्र भोग के लिए करे। इस प्रकार भगवान बताते हैं, अर्जुन तुम कर्म करना नहीं त्याग सकते, तुम कर्म करोगे अपने गुणों के अनुसार। तो अगर कोई व्यक्ति ये सोचे कि मैं कर्म के फल को त्याग दूं, मैं कर्म को त्याग दूं, फल नहीं, मैं कर्म को त्याग दूं, तुम अर्जुन चाहते हो ये युद्ध को छोड़कर जंगल में चले जाओ, तो मेरी आज्ञा का अगर पालन ना करते हुए जंगल में चले जाते हो, तुम क्षत्रिय हो, भविष्य में तुम्हें कोई जंगल में ललकारेगा, तुम फिर अस्त्र उठाओगे अपने गुणों के प्रभाव के कारण और फिर युद्ध लड़ोगे। तो क्या बेहतर है, उस समय युद्ध लड़ना अपनी इच्छा के अनुसार, या आज मेरी आज्ञा का पालन करते हुए कुरुक्षेत्र की भूमि पर युद्ध लड़ना। इस प्रकार भगवान बताते हैं कि कर्म को त्यागा नहीं जा सकता। कर्म को अकर्म भगवान की सेवा में लगाकर भगवान को प्रसन्न करके हम अपने जीवन में कल्याण ला सकते हैं। कई बार लोग पूछते हैं हमारा कल्याण कैसे होगा। उसी कल्याण का मार्ग बार बार भगवान ने भगवद गीता में दिया है। जो भी कर्म करें भगवान को याद करते हैं और भगवान की सेवा में करें। फिर भगवान इकसठवें श्लोक से आगे चर्चा करते हैं, अर्जुन इसलिए सभी का धर्म बनता है मेरी शरण में आना। और भगवान बताते हैं, ईश्वरा सर्वभूतानां हृदयेश अर्जुन तिष्ठति भ्रामयं सर्वभूतानां यंत्रारूढ़ानि मायया। हे अर्जुन, मैं परम पिता हूँ, सभी जीव के अंदर परमात्मा के रूप में स्थापित हूँ। और ये जो मनुष्य, ये जो जीव है, अलग अलग योनियों, अलग अलग शरीर को अपनाकर अलग अलग जगह पे इस ब्रह्मांड में भटकता रहता है। अर्थात भगवान बताते हैं, अर्जुन मैं ही एक स्वतंत्र हूँ और आप जीव हमेशा मुझ पर निर्भर रहते हो। मेरे ही द्वारा व्यक्ति को ये शरीर प्राप्त होता है। किसी व्यक्ति को मर्सिडीज बेंज मिलती है तो किसी को लूना मिलती है। जैसा शरीर, जैसी गाड़ी, वैसी परफॉर्मेंस। किसी व्यक्ति को अगर बहुत तीव्र बुद्धि मिलती है तो जीवन में बहुत सफल होता है। हो सकता है किसी को कम बुद्धि मिले तो स्कूल में पास होना भी मुश्किल हो जाए। भगवान कहते हैं अर्जुन, ये सब मेरे द्वारा ही निर्णय लिया जाता है, पर इसको पूर्ण कौन करता है? प्रकृति। और प्रकृति किस प्रकार पूर्ण करती है? आपके कर्म फलों को देखकर। कोई है यहाँ पे जो कह सकता है मैंने ये शरीर चुना था, मैंने माँ बाप का चयन किया था, मैंने अपने फेस कट का चयन, मैंने अपनी बुद्धि का चयन किया था। हम सब चयन करते हैं बहुत सारी चीज़ों का, पर हर चीज़ का नहीं। कपड़ा कौन सा पहनूंगा, हेयर कट कैसा रहेगा, जीवन में आगे प्रोफेशन कौन सा चुनूंगा, एजुकेशन क्या करूंगा, चयन कर सकते हैं, वह हर चीज़ का नहीं। इसलिए भगवान कहते हैं अर्जुन, इसलिए सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि भगवान कौन है समझते हुए भगवान की शरण लें। तो हो सकता है कोई बोले, क्या भगवान फैनेटिक हैं? क्यों भगवान बार बार कह रहे हैं शरण लो, शरण लो, शरण लो, नहीं लेंगे हम शरण। तो देखते हैं भगवान आगे क्या कहते हैं। सिक्सटी थर्ड श्लोक में एक प्रकार से भगवान अंतिम वचन बोल रहे हैं अर्जुन को। कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, इति ते ज्ञानम आख्यातम गुह्याद गुह्यतरम मया ये तद अश्येना यत इच्छसी तथा करो। अर्जुन, तुम्हें जो भी मुझे ज्ञान देना था मैं दे चुका हूं, अब तुम निर्णय लो तुम्हें क्या करना है। भगवान फैनेटिक नहीं है, भगवान जबरदस्ती नहीं करते, भगवान किसी की भी फ्री विल में इंटरफेयर नहीं करते। भगवान अर्जुन के पूछने पर भगवान ने अर्जुन को ज्ञान दिया। कृष्ण नहीं बोला था, अर्जुन ने बोला था, शिष्यस्य हम साधि माम त्वाम प्रपद्यते, मैं आपको अपना गुरु स्वीकारता हूँ। तो गुरु के रूप में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को ज्ञान दिया, जो जो प्रश्न पूछे उसका जवाब दिया। और अब कृष्ण कहते हैं, अर्जुन मुझे जो कुछ बोलना था मैंने बोल दिया, अब तुम्हें जो करना है करो। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण यहाँ पे अर्जुन के सामने उनको मौका देते हैं चयन करने का। पर इस समय भगवान इतने भाव विभोर होते हैं, फिर भी उनको लगता है ऐसा ना हो अर्जुन कहीं गलत निर्णय ना ले लें। फिर भगवान आगे बोलते हैं, हे अर्जुन, शुद्ध भक्त और शुद्ध भक्ति के नियमों का पालन करो, और यही आपको सफलता के मार्ग पे ले जाएगा। और भगवान कहते हैं, अर्जुन मैं तुम्हें सबसे गुह्यतमम ज्ञान बताने वाला हूं, क्योंकि मैं तुमसे प्रेम करता हूं। श्लोक संख्या चौसठ में कृष्ण कहते हैं, सर्वगुह्यतमं भूया शृणु मे परमं वचः। अर्जुन सुनिए, मुझसे परमं वचन सुनिए, सबसे गुह्यतमं ज्ञान। और क्या है? पैंसठवें श्लोक में भगवान कहते हैं, मन्मना भव मत भक्तो मदयाजि माम नमस्कुरु मामेवैष्यसि सत्यम ते प्रति जाने प्रियोसि मे। मनुष्य जीवन का कल्याण इसी में है कि जब वो मेरी पूजा आराधना मेरी शरण लेता है। ये व्यक्ति के सर्वश्रेष्ठ कल्याण का मार्ग है, तो इसको किसी को नकारना नहीं चाहिए। तो अर्जुन बोलते हैं, प्रभु मैं इस प्रकार आपके शरणागत होने के लिए अभी तैयार नहीं हूं। तो फिर भगवान भगवद गीता का सबसे प्रसिद्ध श्लोक बोलते हैं, छियासठवां श्लोक, जो मेरे अनुसार इस दुनिया का सब जीव पालन करते हैं। कैसे? सुनिए भगवान क्या कहते हैं। भगवान कहते हैं, अर्जुन कोई बात नहीं, सर्वधर्मान परित्यजा। क्या सब जीव इस वाक्य का पालन करते नहीं करते? जितने भी नास्तिक लोग हैं सभी धर्मों को तो त्याग दिया है। कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं जो इस वचन का पालन नहीं करता, आस्तिक या नास्तिक। और भगवान आगे क्या कहते हैं? मामेकम शरणम व्रज अहम त्वम सर्व पापेभ्यो मोक्ष्यामि मा शुचः। अर्जुन आप मेरी शरण में आइए, आप सब धर्म चिंता को त्याग दीजिए, मैं आपको वचन देता हूं, अगर आप मेरी शरण में आते हैं तो आपकी सारी चिंता को मैं हर लूंगा और आपको परम गति मैं वरदान के रूप में दूंगा। इस प्रकार यहाँ एक प्रकार से भगवद गीता समाप्त होती है। अब प्रश्न उठता है भगवत गीता के ज्ञान के संग हम क्या करें? ये जो इतना रहस्यमय, इतना महत्वपूर्ण ज्ञान है, इसको हम अपने पास रखें या समाज में बांटें? अगर समाज में बांटें तो किसको देना चाहिए, कौन इसको सुनने के लायक है, और जो इस ज्ञान को दूसरों को बताता है उसका क्या होता है, और जो सुनता है उसका क्या होता है। उस बारे में भगवान अब 67 श्लोक में कहते हैं, इस ज्ञान को सुनने लायक कौन है? वही जो ऑस्टियर हो, वो जो मुझसे द्वेष ना करता हो, जिसके मन में मेरे प्रति भक्ति हो। इस प्रकार वो व्यक्ति इस ज्ञान को सुनने के लिए लायक है। फिर भगवान 68वें श्लोक में कहते हैं, अर्जुन जो मेरे ज्ञान का प्रचार करता है, जो लोगों को मेरे बारे में बताता है, वो भक्त मेरा सबसे प्रिय है। भगवान कहते हैं, या इदं परमं गुह्यं मद्भक्तेषु अभिधास्यति भक्तिं मयि परां कृत्वा मामेव शति संशया। ऐसे भक्त को डिवोशनल सर्विस गारंटेड है और जीवन के अंत में वो निश्चित ही रूप से मेरे पास आएगा। और अंत में भगवान कहते हैं, इससे प्रिय भक्त मेरा कोई और नहीं है। तो जो प्रवचन करता है उसका क्या होता है? भगवान बताते हैं, जो प्रवचन करता है वो अपनी वाणी से मेरी पूजा आराधना करता है, और जो श्रोता होता है, जो सुनते हैं, वो अगर श्रद्धा से बिना द्वेष के अगर इस ज्ञान को प्राप्त करते हैं तो वो अपने सभी पाप कर्मों से मुक्त हो जाते हैं। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण अंत में अर्जुन से पूछते हैं, अर्जुन क्या तुमने मेरे वचनों को ध्यानपूर्वक सुना है? और फिर अर्जुन 73 श्लोक में कहते हैं, प्रभु हाँ, नष्ट मोहा स्मृति लब्धा त्वात् प्रसादम मयाच्युता स्थितोस्मि गत संदेहा करशे वचनम तवा। प्रभु आपके वचनों से जो भी मेरा अंधकार था सब नष्ट हो चुका है, मेरी बुद्धि वापस जागृत हो चुकी है, और अब आपने जो जो कहा है या जो जो कहोगे मैं उन्हीं वचनों का पालन करूंगा और मैं युद्ध अवश्य ही लड़ूंगा। बोलिए श्री कृष्ण भगवान की जय। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण के वचनों का पालन करते हुए अर्जुन फिर युद्ध में उतर जाते हैं, पर भगवद गीता समाप्त नहीं हुई। यहाँ पे एक आखिरी प्रश्न उत्तर होता है संजय और धृतराष्ट्र के बीच में। धृतराष्ट्र बड़े चिंतित हो जाते हैं, गंभीर हो जाते हैं इस वचनों को सुनकर, और संजय से पूछते हैं, संजय तुम्हें क्या लगता है अर्जुन युद्ध लड़ेगा? अगर युद्ध लड़ेगा तो युद्ध का परिणाम क्या होगा? तो संजय अब अंत में भगवद गीता के समाप्त होते समय एक बहुत महत्वपूर्ण श्लोक बोलते हुए भविष्यवाणी करते हैं, युद्ध में क्या होगा। 78 श्लोक में कहते हैं, जहां कृष्ण भगवान और अर्जुन होते हैं तो क्या कहते हैं संजय? यत्र योगेश्वरो कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्री विजयो भूते ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। हे धृतराष्ट्र, जहां पे कृष्ण अर्जुन दोनों साथ साथ उपस्थित होते हैं वहां चार चीजें हमेशा पाई जाती हैं। पहली चीज वहां पे श्री मतलब वहां पे ऑपुलेंस हमेशा होता है, विजयो विक्ट्री होती है, भूति मतलब वहां पे एक्सेप्शनल पावर और धर्म मोरालिटी का पालन होता है। हे धृतराष्ट्र, आपको अफसोस से बताना पड़ रहा है, आपके और आपके पुत्रों की जीतने की प्रोबेबिलिटी नेगेटिव भी नहीं है, जीत ही नहीं सकते। आप इस प्रकार की सब आशा को छोड़ दीजिए। इस प्रकार भगवद गीता यहाँ पे समाप्त होती है। अंत में ये भगवद गीता एक ऐसा ग्रंथ है जो भगवान श्री कृष्ण के द्वारा बोला गया है। जो व्यक्ति इस भगवद गीता ग्रंथ का अध्ययन या श्रवण करता है उसको भगवान श्री कृष्ण के संग डायरेक्ट संबंध जोड़ने का मौका मिलता है। और जिस व्यक्ति को इस प्रकार का ये गुह्यतमम ज्ञान मिलता है, समझ आता है, वो व्यक्ति इस दुनिया को सही मायने से देख सकता है। Bhagavad Gita is a book of transformation, भौतिक दृष्टिकोण से, आध्यात्मिक दृष्टिकोण से। अंत में भगवान श्री कृष्ण इस भगवद गीता के अंत में अपने परमम वचन बोलते हैं और कहते हैं, अर्जुन, भक्ति सर्वश्रेष्ठ है। जो व्यक्ति इस भक्ति और भक्ति योग का पालन करता है उसे निश्चित रूप से परमानेंट हैप्पीनेस मिलेगी और जीवन में आने वाली किसी भी परिस्थिति, विपदा का सामना वो मुस्कुराते हुए करेगा, क्योंकि उसको पता है जो ऑल्टर पे मुस्कुराता हुआ मेरा भगवान श्री कृष्ण खड़े हैं तो सदैव मेरी रक्षा करेंगे। नामे भक्त्या प्रणश्यति, ये कृष्ण ने अर्जुन के द्वारा बुलवाया हुआ वचन है। इस श्रद्धा से एक भक्त भगवान की भक्ति में सदैव लगे हुए इस जीवन को जीता है, अंत में भगवत धाम की प्राप्ति करता है। यही भगवद गीता का उद्देश्य है और यही श्रील प्रभुपाद ने हमें अपनी कमेंट्री के द्वारा iskcon के माध्यम से हम सबको सिखाया है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद इस 18 दिन के भगवद गीता सार प्रोग्राम में भाग लेने के लिए। हरे कृष्णा। जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए हरे कृष्णा टेलीविजन। इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें eight seven six seven eight four five eight four five.